देखिए बच्चों, लास्ट वीडियोस में हम लोग विमा निकालना सीख रहे थे। हमने बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटी ली थी, उनकी विमा निकालना सीखा था और विमा के साथ साथ हमने क्या सीखा था, उनके मात्रक निकालना सीखा था। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है विमीय विश्लेषण के अनुप्रयोग, यानी कि इस विमा जो हमने विमा निकालना सीखा है उसके क्या क्या अनुप्रयोग है, उनको हम कैसे यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए कॉपी पेन लेके बैठ जाइएगा, मेरे साथ साथ नोट्स बनाते रहिएगा। इसके हम चार अनुप्रयोग पढ़ेंगे। ठीक है, पहला अनुप्रयोग पढ़ेंगे कि कोई भी जो भौतिक नियतांक होता है, कोई भी भौतिक नियतांक आपको दे दिया जाए, ठीक है, उसकी विमा निकालना और उसका मात्रक निकालना। भैया हमने पढ़ लिया बहुत अच्छे से, विमा निकालना हमें आता है। ठीक है, तो बिल्कुल बहुत इजी सा टॉपिक है। जैसे ये कोई फॉर्मूला दे दिया गया है और इसमें ये नियतांक है, ये एक भौतिक नियतांक है, इसकी विमा आपको निकालनी है। तो कुछ नहीं करना, एफ की विमा पता होनी चाहिए, एम वन मतलब एम यहाँ पे मास है उसकी पता होनी चाहिए, एम टू भी मास है उसकी पता होनी चाहिए, आर दूरी है उसकी भी पता होनी चाहिए। सबकी विमा हमें पता है, ठीक है, हम पढ़ चुके हैं, तो बस यहाँ से जी की विमा निकल जाएगी। अभी हम आगे करेंगे इसको सॉल्व। ठीक है, दूसरा जो इसका अनुप्रयोग है वो है किसी भौतिक राशि के सत्यता की जांच करना। और ये देखो मैंने बहुत शॉर्टकट में आपको वहां बताया था जब हमने ऊर्जा का फॉर्मूला लिखा था कि टोटल जो ऊर्जा होती है वो काइनेटिक और काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी के योग के बराबर होती है। और वहां मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे इन दोनों की विमा समान होनी चाहिए तभी ये फॉर्मूला सही होगा। तो यहाँ भी बस ऐसा ही करना है। जैसे आपको गति के तीन समीकरण पढ़े हैं आपने, प्रथम, तृतीय और तृतीय, प्रथम, द्वितीय और तृतीय। ठीक है, तो ये कौन सा समीकरण है, दिख रहा है कौन सा है, प्रथम है, द्वितीय है या तृतीय है? ये तीसरा समीकरण है। ठीक है, तो क्या ये समीकरण सही है, हमें विमीय विश्लेषण के द्वारा इसकी जांच करनी है। आप कैसे करेंगे, घबराइए मत, हम करेंगे इसको सॉल्व। ठीक है, आपको अच्छे से आ जाएगा कि कैसे करेंगे। चलिए नेक्स्ट जो इसका अनुप्रयोग है वो है समीकरण स्थापित करना। भाई अभी तो हम जांच ही कर रहे थे, अब हमें समीकरण बनाने भी आने चाहिए। बनाना का मतलब कैसे, जैसे आपको दे दिया जाए कि कोई भी जो चीज़ है वो इस इस चीज़ के ऊपर डिपेंड कर रही है, तो उनके बीच में एग्जैक्टली क्या रिलेशन होगा ये आप विमीय विधि के द्वारा ज्ञात कर सकते हो। ठीक है, जैसे ये एक सरल लोलक दे दिया, ठीक है, सरल लोलक जो है ऊपर से बंधा हुआ है, एल इसकी लेंथ है, ऐसे ऐसे घूमता है ना, ठीक है, तो ये इसका जो आवर्तकाल होता है ये घूमेगा तो इसका जो आवर्तकाल होगा वो लंबाई एम और जी, एल का मतलब है लंबाई, एम का मतलब है मास और जी का मतलब है गुरुत्वीय त्वरण। ठीक है, तो इनके ऊपर किस तरह से डिपेंड करेगा, टी और इन सब में क्या रिलेशन होगा, वो समीकरण हमें निकालना आना चाहिए। और वो हम किसकी हेल्प से निकालेंगे, विमा की हेल्प से। ठीक है, और फोर्थ जो इसका अनुप्रयोग है वो है कोई भी जो आपको मात्रक दे दिया, एक पद्धति से दूसरी पद्धति के मात्रक में बदलना, यानी कि कोई भौतिक राशि दे दी जाएगी, उसका एक मात्रक किसी एक पद्धति में दे दिया गया है और वो बोल रहा है कि विमीय विश्लेषण के द्वारा आप इसको दूसरी पद्धति में चेंज करो, तो वो भी हम कर सकते हैं। एक तो हमने वो लास्ट वीडियोस में पढ़ा था ना, एक वो फॉर्मूला आंकिक मान वाला, उससे भी कर सकते हैं और उसी फॉर्मूले को यूज करके हम यहाँ एक नया फॉर्मूला और निकालेंगे, उससे भी हम एक पद्धति के मात्रक को दूसरी पद्धति के मात्रक में बदल सकते हैं। जैसे न्यूटन है, न्यूटन को डाइन में बदलना है, भाई एक न्यूटन में कितने डाइन होते हैं, तो ये हम यहाँ कर सकते हैं। तो चलिए आप लोग मेरे साथ साथ नोट जरूर बनाते रहिएगा। अब हम एक एक जो इसके अनुप्रयोग हैं उनको डिटेल में पढ़ते हैं, उनके ऊपर एक एक क्वेश्चन भी करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इस तरह से हमको करना है। ओके, और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है वीडियो में, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो आप वीडियो को दोबारा जरूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम अनुप्रयोग पढ़ेंगे। पहला, किसी भौतिक नियतांक की विमा और मात्रक ज्ञात करना। ठीक है, अब देखो आपको एक एग्जाम्पल से समझाते हैं इसको। न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण नियम, या पढ़ोगे आपके बुक में है ये गुरुत्वाकर्षण का चैप्टर, ठीक है, वहां पढ़ोगे न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण नियम। अभी तो आप इसका फॉर्मूला देखिए, बस ये होता है F equal to G M one M two upon R square. अब देखिए न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण नियम ये होता है कि इतना बल लग रहा है, मैं गुरुत्वाकर्षण नियतांक, ये जो जी होता है ना, इसे कहा जाता है गुरुत्वाकर्षण नियतांक। तो आपको इस जी की विमा निकालनी है और इस जी का मात्रक निकालना है। ठीक है, किसका प्रयोग करते हुए, विमा यानी कि विमीय विश्लेषण का प्रयोग करते हुए। चलिए शुरू करते हैं। थोड़ा सा ये समझ लेते हैं कि ये फॉर्मूला आया कहाँ से। ये फॉर्मूला होता है कि जैसे कोई दो पिंड है जिनके द्रव्यमान है एम वन और एम टू, ठीक है, ये इनके द्रव्यमान है और इन दोनों के बीच की दूरी कितनी है, आर है। तो इन दोनों के ऊपर लगने वाला जो बल होता है, ठीक है, वो होता है एम वन और एम टू, यानी कि इनके जो द्रव्यमान होते हैं उनके तो यह बल समानुपाती होता है। ठीक है, यानी कि जैसे जैसे द्रव्यमान बढ़ेगा बल भी बढ़ेगा, समानुपाती का मतलब तो यही है। और जो ये दूरी होती है ना, इसके वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी कि दूरी अगर इनके बीच की बढ़ेगी तो बल क्या होगा, कम होगा। भाई व्युत्क्रमानुपाती का मतलब यही तो होता है, एक चीज बढ़ रही है तो दूसरी चीज घट रही है। ठीक है, तो जब इन दोनों को मैंने कंबाइंड फॉर्म में लिया तो इसको ऐसे लिख दूं, एफ प्रोपोर्शनल टू, ये समानुपाती का साइन है, कितना हो गया M one M two upon R square लिखा जा सकता है। और मैंने आपको बताया था जब भी हम समानुपाती नियतांक को हटाते हैं, ठीक है, समानुपाती के चिन्ह को हटाते हैं तो एक नियतांक आता है, आता है नहीं आता? तो इसको जब ऐसे लिखोगे तो यहाँ एक नियतांक आएगा जिसको जी कहा गया है, और जी आपका क्या कहलाएगा, गुरुत्वाकर्षण नियतांक। अब आपको इस जी की ही विमा निकालनी है और इस जी का ही मात्रक निकालना है। बहुत आसान है, कुछ भी नहीं, जो हम पहले वीडियोस में करते हैं ना, लास्ट लास्ट जो वीडियोस थे उनमें, कि हमें सबकी वीमा निकालनी आनी चाहिए और उन सबकी वीमा निकाल के फॉर्मूले में पुट कर दो तो निकल जाएगी। तो सबसे पहले आपको जिसकी वीमा चाहिए, जिसकी वीमा आपको चाहिए उसको अलग ले आओ, बाकी सारी टर्म्स को एक जगह ले आओ। तो जी की वीमा चाहिए तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो एफ इंटू आर स्क्वायर हो जाएगा और ये एम वन एम टू यहाँ नीचे चला जाएगा। तो जी का फॉर्मूला ये आएगा नहीं आएगा, एफ इंटू आर स्क्वायर बटे एम वन एम टू बराबर जी, सही है या नहीं भाई? ऐसे लिखो चाहे ऐसे लिखो, दोनों सेम है। इससे बस मैंने जी का मान निकाल लिया है, बस यहीं तक ही है। अब तो आगे तो आपको आता है। देखो यानी कि हमें किस किस की वीमा चाहिए इसमें, इसमें चाहिए बल, एफ मतलब बल, ठीक है, आर दूरी, एम वन एम टू क्या है भाई, मास ही तो है। सबकी वीमा आपको पता है भाई, मास की वीमा एम होती है, दूरी की वीमा एल होती है, और बल की वीमा कैसे निकालते हैं बताइए, एफ बराबर एम ए करके निकालेंगे नहीं निकालेंगे भाई, बल यही तो होता है, एफ बराबर एम ए। तो ए की वीमा पता होनी चाहिए, ए होता है वेग में परिवर्तन की दर, यहाँ से ए की वीमा निकल जाएगी, यहाँ से एम की वीमा निकल जाएगी, ठीक है। चलिए करते हैं। अब देखिए बल की वीमा, तो बल की वीमा है M L one T minus two, ये निकला इसी से ही, ये देखिए एम ए, ए को क्या लिखेंगे, वी अपॉन टी, वेग में परिवर्तन की दर, वेग में परिवर्तन की दर, वेग क्या होता है, विस्थापन में परिवर्तन की दर। अब बस यहाँ से वीमा निकाल लो, एम की वीमा एम वन, एक्स विस्थापन है इसलिए एल वन, टी टी जुड़ गए, ऊपर गए तो माइनस दो, बताओ यही है या नहीं, M one L one T minus two, है ना आसान, बताओ रटने की जरूरत पड़ रही है आपको नहीं ना। चलिए दूरी की वीमा, दूरी की क्या होती है भाई, दूरी डिस्टेंस होती है, डिस्टेंस को एल तो लिखेंगे तो एल हो गई, द्रव्यमान की एम, चलिए रख दीजिए जी में, ये तो है एफ की बीमा, ठीक है, ये दूरी, ये था दूरी आर स्क्वायर था ना, ये देखिए, तो एल का स्क्वायर हो जाएगा, ये एल स्क्वायर हो गया, ओके। और ये एम वन एम टू था नीचे, तो एम वन एम टू चाहे एम वन हो चाहे एम टू है तो द्रव्यमान ही, तो वीमा हो गई एम और इसका स्क्वायर, समझ में आया। अब इसको सॉल्व करिए, सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा, ये एम की पावर माइनस दो ऊपर जाएगा तो एम की पावर माइनस, एम की पावर टू ऊपर जाएगा तो माइनस दो हो जाएगा, इसको ऐसे लिख दीजिए एम वन, ये एल और एल स्क्वायर जुड़ के कितना हो गया, L cube T minus two और एम की पावर माइनस दो, भाई ये ऊपर गया तो माइनस दो हो गया। इसमें से जब इसको घटाओगे, फॉर्मूला याद करिए, आधार समान हो तो घातें जुड़ती है, लेकिन यहाँ माइनस हो रहा है तो इसे घटेगा तो ये बच जाएगा M minus one L cube और टी माइनस टू। तो ये आ गई जी की वीमा। बताओ आसान है या नहीं, बहुत आसान है ना, कुछ भी रटना पड़ा नहीं ना। बस अब मात्रक मैंने बताया था, वीमा पता है तो मात्रक भी निकल जाएंगे। एम का मात्रक होता है केजी, माइनस वन पावर है तो माइनस वन लगा दी। एल होता है मीटर में, भाई स्टैंडर्ड मात्रक ले रहे हैं हम तो मीटर और पावर तीन, टी का मात्रक सेकंड पावर दो, ठीक है। इसके अलावा ये तो हो गया इस इससे, और अगर हम फॉर्मूले से जी का मात्रक निकाले तो भाई एफ जी बराबर क्या था, F into R square upon एम वन एम टू यही तो था। एफ का मात्रक न्यूटन होता है, बल का न्यूटन भी होता है, न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर बटे केजी का स्क्वायर। तो ये इनके मात्रक आ गए। और इस जी की जो वैल्यू होती है वो इतनी होती है, ठीक है। इस जी की वैल्यू होती है वो निकल के जब इनको पूरा सॉल्व करते हैं तो इसकी वैल्यू दी गई है वो होती है six point six seven into ten की power minus eleven newton into metre square बटे किलोग्राम स्क्वायर, ठीक है। तो ये मान आप याद कर लीजिएगा। वैसे क्योंकि अगर न्यूमेरिकल आता है तो कभी कभी वो दे भी देता है कि जी बराबर इतना होता है, लेकिन बाई चांस नहीं दिया तो, तो ये कुछ स्टैंडर्ड वैल्यूज होती है जिनको हमें याद रखना चाहिए, ठीक है। चलिए तो बताइए फर्स्ट जो एप्लीकेशन है वो समझ में आई नहीं आई? आई ना, है ना आसान, कुछ नहीं करना। जिसकी वीमा निकालनी है उसका पहले फॉर्मूला निकालिए और फिर उसके बाद में सबकी वैल्यूज रखिए, सबकी वीमा निकाल के वैल्यूज पुट कर दीजिए और सॉल्व कर लीजिए। और जब वीमा निकल गई तो मात्रक निकालना तो आसान है ही, ठीक है। चलिए अब करते हैं नेक्स्ट अनुप्रयोग। अब हमें करना है भौतिक राशि जो है वो हमें एक समीकरण दे दिया गया है, अब वो समीकरण सही है या नहीं उसकी जांच करनी है, वो भी किसके द्वारा, वीमा के द्वारा। भाई वीमा से हम चेक करेंगे कि ये समीकरण सही है या नहीं। चलिए जैसे गति का प्रथम समीकरण होता है ना, v बराबर u प्लस ए टी होता है ना, v बराबर u प्लस ए टी, s बराबर u t plus half A T square, v square बराबर u square plus two A S. ये न्यूटन की गति के तीन समीकरण है ना, और जो नेक्स्ट आपका जो थर्ड चैप्टर है उसमें हम ये समीकरण निकालेंगे भी, ठीक है। तो हमें ये फर्स्ट समीकरण ये दे रखा है। अब आप नहीं जानते हो, छोड़ दी, भूल जाइए कि आपने पढ़ा है या हम पढ़ेंगे आगे, बस आपको ये कुछ समीकरण दे रखा है, वो बोल रहा है कि बताओ ये सही है या नहीं, ठीक है। अब जिसको याद हो तो बोल देगा सही है, अरे ऐसे नहीं बताना, सॉल्व करके बताना है, ठीक है, कि क्या ये एग्जैक्टली सही है या नहीं। भाई कोई अनपढ़ है उसको नहीं पता, उसको आप कैसे समझाओगे कि सही है या नहीं, कैसे समझाएंगे ऐसे। पहले बताइए v क्या होता है, यहाँ पे v होता है जो भी वस्तु है उसका अंतिम वेग, मतलब लास्ट में उसका वेग क्या है, ये अंतिम है, ठीक है। कभी कभी प्रिंटिंग मिस्टेक हो जाती है तो आप लोग थोड़ा सा करेक्शन कर लिया कर लिया कीजिए, ठीक है। मैं बता देती हूँ भाई ये गलत है, यहाँ पे हो जाती है भाई प्रिंटिंग मिस्टेक, मिस्टेक सबसे हो सकती है, ठीक है। U होता है वस्तु का प्रारंभिक वेग, A होता है त्वरण और T होता है समय, तो ये रिलेशन होता है इन सब में। अब इसकी जांच करनी है, ठीक है भाई, लिख दिया हमने जो हमें दे रखा है, v बराबर u प्लस ए टी लिख दिया, ठीक है। अब देखो बस अगर ये समीकरण सही है तो आपको एक चीज ध्यान रखनी है, वो क्या भाई, ये चीज, ये चीज और ये चीज, ये तीनों एक ही होनी चाहिए, ठीक है। ये तीनों एक क्यों होनी चाहिए, क्योंकि ये तीनों एक होगी तो ही इनकी विमा एक होगी, और विमा एक होगी तो ही समीकरण सही होगा, ठीक है। तो यानी कि ये वेग है, दे रखा है वेग है, तो ये भी वेग होना चाहिए। अब ए टी आपको होगे भाई ये ए टी वेग थोड़ी है, कोई बात नहीं, अभी हम विमा के द्वारा चेक कर लेंगे कि क्या इसकी विमा वेग की विमा के बराबर आ रही है। भाई विमा अगर समान आ रही है इसका मतलब तीनों चीजें एक है, ठीक है। और ये प्लस का मतलब ऐसे नहीं है, लास्ट वीडियोस में भी बताया था कि जोड़ना नहीं है, बस इस समीकरण का मतलब ये है कि इसकी विमा, इसकी विमा और इस पूरी टर्म की विमा सही सेम होनी चाहिए, अलग अलग नहीं होनी चाहिए, तो तो ये समीकरण सही होगा। और अगर किसी भी एक के अलग आ गई तो ये समीकरण गलत हो जाएगा। तो मैं मान लेती हूँ कि ये वेग है, अभी हम चेक कर लेंगे, ठीक है, कि ये वेग है या नहीं। ओके, इसको इक्वेशन नंबर ये वन है, वन नाम दे दिया। ओके, चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए क्या करेंगे, प्रत्येक पद की विमा ज्ञात करेंगे। ये तो बताया मैंने, पहला पद क्या है, वेग। वेग की विमा v is equal to क्या होता है, x अपॉन टी। तो कितनी आ गई, एल वन और टी माइनस वन। बताओ यही लिखी है, तो मैंने कहा था ना विमा याद नहीं करनी है, निकालना आना चाहिए। यू भाई वेग प्रारंभिक हो जाए अंतिम हो, होता तो वेग ही है, तो इसकी विमा भी यही होगी। अब आते हैं एटी पर। भाई एटी को आपने मैम वेग कहा है, तो देखते हैं भाई वेग मैंने कहा है जो सही है या नहीं। कोई ना, एटी की विमा निकालते हैं। आपको पता है भाई ए त्वरण है और टी टाइम है, दोनों की विमा निकालो। अगर इस पूरी टर्म की विमा वेग की विमा के बराबर आ गई, इसका मतलब ये टर्म वेग को प्रदर्शित कर रही है। चलिए निकालते हैं। ए त्वरण जो होता है वो क्या होता है, v upon T, v होता है x अपॉन टी। बस तो ए की विमा क्या आ गई, L one T minus two. T की विमा क्या होती है, तो ए टी की विमा क्या हो जाएगी, ये तो ए की विमा और टी की विमा टी वन। सॉल्व करिए तो ये आ गया L one T minus one. और बताओ क्या ये विमा वेग की है? हाँ, वेग की भी यही है। तो जो मैंने कहा था कि ये चीज़ वेग है, सही है या नहीं है? अब जब आपको तीनों की विमा समान मिल गई तो बताओ आपका समीकरण सही हुआ नहीं हुआ? भाई इसमें जितने भी टर्म्स दे रखी है उनकी विमा समान आ गई, इसका मतलब वो समीकरण सही है। अगर एक की भी विमा अलग आ जाती तो वो समीकरण गलत हो जाता। चलिए एक और एग्जाम्पल करते हैं। गति का दूसरा नियम क्या होता है, S बराबर U T plus half A T square. अब S होता है दूरी, यू प्रारंभिक वेग, ए त्वरण और टी टाइम, वही है सब कुछ, बस ऐसे एक अलग से चीज हो रहा है, ये होती है दूरी, तय की गई दूरी, ठीक है। अब देखिए ये जो एस है, एस दूरी होती है। अब जो दूरी होती है तो ये टर्म अगर दूरी है तो डेफिनेटली ये पूरी टर्म भी दूरी होनी चाहिए। भाई हमारा विमीय विश्लेषण तो यही कह रहा है कि अगर ये समीकरण सही है तो यही होना चाहिए, और ये जो पूरी टर्म है ये भी दूरी को शो करनी चाहिए। यानी कि अगर इन सब टर्म्स की जो विमा है वो दूरी की विमा के बराबर आ गई तो तो ये सही हो जाएगा, और नहीं आई तो गलत हो जाएगा। तो बस विमा ही तो चेक करनी है, करिए। एस तो दूरी है, दूरी की विमा आपको पता है भाई लेंथ में लेते हैं तो एल हो गई। चलिए आगे अब निकालते हैं यूटी की विमा। यूटी की विमा कैसे निकालेंगे, यू की अलग और टी की अलग। यू की तो अभी अभी निकाल के आ रहे हैं, ये टी की ये, इन दोनों को सॉल्व किया तो बताओ एल आया नहीं आया। भाई ये इससे ये कट गया भाई, टी माइनस वन में टी वन जोड़ोगे तो टी की पावर जीरो, टी की पावर जीरो होता है वन, ठीक है, ये आ गया। अब इस पूरी टर्म की निकालो, मैंने बताया था कांस्टेंट जो राशियाँ होती है वन टू थ्री फोर, इनकी कोई विमा नहीं होती है, तो इसकी तो छोड़ दीजिए हाफ की। तो ए टी स्क्वायर की विमा चेक करो, ए टी की विमा ए की अभी अभी निकाल के आ रहे हैं, टी स्क्वायर का मतलब टी की पावर टू, इसको सॉल्व करेंगे, देखो वापस से जीरो हो गया, टी की पावर जीरो वन, तो एल बचा। बताओ वापस से तीनों विमा समान आई नहीं आई? आई ना, यानी कि यह समीकरण भी सही है। ऐसे ही आपके लिए होमवर्क है कि आप ये वाला समीकरण चेक करिएगा कि क्या गति का ये जो तीसरा समीकरण है ये सही है या नहीं। कुछ नहीं करना, वी स्क्वायर की विमा निकालना, यू स्क्वायर की विमा निकालना, ए एस की, भाई टू की तो कोई विमा होती नहीं है। अगर इन तीनों की विमा समान आ रही है तो तो ये समीकरण सही है, और अगर इन तीनों में से किसी एक की भी विमा सही नहीं आ रही है, मतलब समान नहीं आ रही है, तो ये समीकरण गलत हो जाएगा। ओके, तो आप खुद से करिएगा इसको जैसा अभी किया है, सिर्फ विमा ही निकालनी है और विमा निकाल के बस चेक ही करना है। चले आगे, चलिए अब है विभिन्न भौतिक राशियों के मध्य संबंध व्युत्पन्न करना। अब देखिए, मतलब मैंने बताया ना कि आपको कोई चीज दे दी जाएगी और वो बताएगा कि ये चीज इस इसके ऊपर डिपेंड कर रही है, अब किस तरह से कर रही है ना वो आपसे पूछेगा, ठीक है, तो वो आपको निकालना है विमीय विश्लेषण के द्वारा। चलिए एक एग्जाम्पल लेके समझते हैं इसको भी। किसी पिंड की गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा के काइनेटिक एनर्जी, उस पिंड के द्रव्यमान m और उसके वेग v पर निर्भर करती है, बोल रहा है अगला, ठीक है। तो गतिज ऊर्जा का सूत्र विमीय विधि के द्वारा ज्ञात करिए कि भाई ये किस तरह से डिपेंड कर रही है, भाई द्रव्यमान के समानुपाती है, व्युत्क्रमानुपाती है, पावर में आ रही है, कैसे आ रही है, वो निकालना है आपको। चलिए देखो, इसको सॉल्व करने का एक ही तरीका है, वो क्या है कि आपको जो भी चीजें दी हुई है ना भाई इस इसके ऊपर निर्भर कर रही है, उनकी घातें मान लो। जैसे मैंने मान लिया कि m की घात a है, मुझे नहीं पता ना भाई a की वैल्यू वन है, टू है, थ्री है, जीरो है, नहीं पता, ये हम निकालेंगे। तो मैंने मान लिया कि m की घात कितनी है a, और किसके ऊपर निर्भर कर रही है वेग, तो v की घात को कितना मान लिया b, ठीक है। अगर और कोई चीज होती तो उसकी घात को c मान लेते हैं, ठीक है, इस तरह से मान लीजिए। और फिर यानी कि इस तरह से हो गया, m की पावर a हो गया और v की पावर b हो गया। अब वो ये बोल रहा है कि आपकी जो ऊर्जा है k, जो आपकी ऊर्जा k है वो m और v पर निर्भर कर रही है। निर्भर करने का मतलब क्या है भाई, हम तो ये मान लेंगे निर्भर कर रही है यानी कि समानुपाती है। अब अगर a की पावर नेगेटिव आएगी तो अपने आप ही नीचे चला जाएगा, वो हमारी हेडेक नहीं है, वो तो हम सॉल्व करके देखेंगे कि क्या आ रही है। तो हम तो डायरेक्ट मानेंगे कि k प्रोपोर्शनल टू किसके है, m की पावर a के। सिमिलरली k प्रोपोर्शनल टू किसको होगा, v की पावर b के, ठीक है, कर लिया। अब इन दोनों इक्वेशन को एक साथ ऐसे भी लिखा जा सकता है, भाई दोनों ही प्रोपोर्शनल है तो मैंने दोनों को गुणा में लिख दिया, k प्रोपोर्शनल टू m की पावर a और v की पावर b। अब मैंने बताया समानुपाती का ये चिन्ह है, इसको हटाते तो एक नियतांक आएगा, उस नियतांक को आप अपनी इच्छा से कुछ भी बोल दीजिए, z, इसकी वैल्यू कुछ भी होगी हमें नहीं पता, और हमें इसकी वैल्यू से अभी यहाँ कोई लेना देना भी नहीं है, ठीक है, हमें तो मतलब है m और v से। तो k इक्वल्स टू आ गया z m की पावर a b की पावर b, जहाँ z क्या है, नियतांक है, क्योंकि नियतांक की तो कोई विमा होती नहीं है, पता है ना, इसलिए ये नियतांक कौन सा है, ये वन टू थ्री फोर ऐसे कुछ वैल्यूज निकल के आएंगे, ठीक है। अब देखिए इस इक्वेशन में कुछ नहीं करना आपको, के की विमा रख दीजिए, के का गतिज ऊर्जा है बोल रहे हैं ना, अगला गतिज ऊर्जा की विमा निकालना आपको आना चाहिए, ठीक है। एम द्रव्यमान है, द्रव्यमान की विमा आपको आनी चाहिए, वी वेग है, वेग की विमा आनी चाहिए। तो बस कुछ नहीं करना, सबकी विमा रख दो और जिसकी पावर जो है वो लगा दो, ठीक है। गतिज ऊर्जा की विमा हाफ एम वी स्क्वायर से निकालते हैं ना, निकाला है हमने लास्ट वीडियोस में, वहां से निकालोगे तो ये आएगी M one L square T minus two, क्योंकि एम की तो हो गई एम वन, वी की विमा होती है L one T minus one, और जब इसका स्क्वायर करोगे तो आएगा M one L two T minus two, ठीक है। एम द्रव्यमान है, द्रव्यमान की तो एम ही रहेगी, पावर ए है, ए लगा दी। वेग की विमा ये रही L one T minus one, power B है। अब कुछ नहीं करना भाई, जब दो समीकरण बराबर होते हैं उनके घाते में कुछ हो तो हम ऐसे करते हैं ना भाई, समान पदों के घातों को बराबर करते हैं, पढ़ा है ना मैथ्स में ऐसा कुछ, बस वही नियम यहाँ लगाएंगे। पहले तो इसको सॉल्व कर लो, एम की पावर ए, एल की पावर बी और टी की पावर माइनस वन, जब बी से गुणा होगा तो माइनस बी आ गया। इधर भी ऐसे है। अब देखो इधर एम की एम और एम है ना, और बीच में बराबर का साइन है, तो कुछ नहीं करना, दोनों पक्षों में समान जो पद है उनकी घातों की तुलना कर दो। तो देखो यहाँ एम है, एम है, यहाँ पावर वन है एम की, भाई कुछ नहीं होता तो वन है, तो बताओ ए बराबर वन आया नहीं आया, आ गया। यहाँ एल की पावर बी है, यहाँ एल की पावर दो है, तो बी बराबर टू आया नहीं आया, भाई ये टू और ये बी के बराबर। यहाँ टी की पावर माइनस दो है, यहाँ टी की पावर माइनस बी है, तो माइनस बी आपको विद साइन लेना है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, जो पावर है वो पूरी लेनी है, तो minus B equals to minus two आया नहीं आया, आ गया। बस यही निकालना है, ये देखिए मैंने यही निकाला है, ए बराबर वन और बी बराबर टू। ये देखो बी बराबर, आप चाहे इसे इससे निकालो और चाहे इसे इससे निकालो, वैल्यू सेम ही आएगी, अलग नहीं आएगी, क्योंकि बी तो बी ही है, ठीक है। बस जब ये वैल्यू आ गई तो इस वैल्यू को वहां पुट कर दो, वो हमने माना था ना K is equal to Z, M की पावर ए, बी की पावर वी की पावर बी, भाई हमें ए और बी की वैल्यू तो चाहिए थी, ये यहाँ पुट कर दी वन और टू। अब इसको सॉल्व करोगे तो जेड एम वी स्क्वायर, यानी कि जो भी आपको वस्तु दे रखी थी उसकी जो गतिज ऊर्जा थी वो जेड एम वी स्क्वायर के समानुपाती है, ठीक है। अब देखो ये जो जेड होता है इसका जो मान है हम विमीय विधि के द्वारा ज्ञात नहीं कर सकते। यहाँ कहीं भी आप जेड का मान ज्ञात कर सकते हो क्या? नहीं ना, ठीक है। तो अगर आपको बाई चांस मान लीजिए आपको एग्जैक्टली फॉर्मूला याद नहीं है और तो आप यहाँ तक भी करके आओगे और नीचे ये लाइन लिख के आ जाओगे तो भी आपका क्वेश्चन सही हो जाएगा, क्योंकि हम विमीय विश्लेषण के अनुप्रयोग पढ़ रहे हैं और विमीय विश्लेषण में कहीं भी इस जेड का मान हम निकाल नहीं सकते हैं उसको यूज करके, ठीक है। लेकिन प्रायोगिक रूप से इसकी जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, एक बटा दो। ये आपको याद है तो आप लिख दो, नहीं याद है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ तक छोड़ दो, बिल्कुल सही होगा, ठीक है। तो z इक्वल्स टू हाफ, तो k इक्वल्स टू कितना आ गया, हाफ एम वी स्क्वायर. और बताओ यही फॉर्मूला पढ़ा था नहीं पढ़ा था हमने गतिज ऊर्जा का, हाफ एम वी स्क्वायर. तो बताओ आसान है या नहीं विमीय विश्लेषण के द्वारा, है ना। चलिए एक एग्जाम्पल और करते हैं।
अब सरल लोलक जो बता रही थी ना मैं अभी, वही एक सरल लोलक जिसमें गोलक को दो धागे से, ये धागा है, ठीक है, धागे से बांधकर लटकाया गया है। एक सरल लोलक है जिसको धागे से बांधकर लटका दिया गया है, तो यूं यूं घूमेगा वो, ठीक है। जो गुरुत्व बल, ऑब्वियस सी बात है, गुरुत्वाकर्षण तो लग ही रहा है नीचे से, गुरुत्व बल के अधीन दोलन कर रहा है। ओके, मान लीजिए कि इसका दोलन काल मतलब टी, बताया था ना मैंने, आवर्त काल दोलन काल एक ही बात है, ठीक है। इसका जो दोलन काल है वो टी है, जो इसकी लंबाई, द्रव्यमान और जी पर निर्भर करता है। अगले ने दे रखा है, तो अब आपको इनमें संबंध निकालना है कि किस किस तरह से निर्भर करता है। कुछ मत करिए, वही पहले तो जिस जिस पे निर्भर कर रहा है उसकी पावर मानिए। क्या माना मैंने, मान लिया पहले तो देखो टी किस किस पे निर्भर कर रहा है, एल, जी और एम पर, ये दिया हुआ है। अब हम एल की पावर ए मान लेंगे, जी की पावर बी, एम की पावर सी, ऐसे मान लेंगे, ठीक है। अब मैंने मान लिया ए बी सी, लंबाई, गुरुत्वीय त्वरण तथा ये तथा है, तथा द्रव्यमान की घातें हैं। तो टी प्रोपोर्शनल टू हो गया नहीं हो गया, इनकी पावर लगा दी और एक साथ लिख दिया। भाई लास्ट में भी तो हमने ऐसे ही किया था, तो यहाँ भी कुछ नहीं किया, एल की पावर ए, जी की पावर बी, एम की पावर सी, और तीनों पे निर्भर कर रहा है इसलिए तीनों को एक साथ लिख दिया। वापस से इसको हटाओगे तो कोई कांस्टेंट आएगा, कांस्टेंट को मैंने अब के बार क्या नाम दे दिया, के। आप कुछ भी दे सकते हो, कोई जरूरी नहीं है मैंने जो दिया है वही दो, बस लिखना है नीचे कि के नियतांक है, ठीक है। अब नियतांक से तो हमें कोई लेना देना है ही नहीं, ठीक है, हमें तो सिर्फ इन चीजों से लेना देना है। अब वापस से क्या करना है, ये आवर्तकाल है, आवर्तकाल की विमा आपको निकालना आता है, लंबाई की विमा आपको निकालना आता है, गुरुत्वीय त्वरण हो चाहे सिंपल त्वरण हो, दोनों की विमा एक होती है, और एम मास है, बस सबकी विमा निकालिए। फिर से वही क्या करना है, समान जो घातों वाले पद हैं उनको कंपेयर करना है और एबीसी की वैल्यू निकालनी है। एबीसी की वैल्यू लाके यहाँ रख दीजिएगा तो फॉर्मूला आ जाएगा। चलिए करते हैं। आवर्तकाल की विमा वही सेकंड में होता है ना, बताया था ना आवर्तकाल, तो टी, लंबाई की विमा एल, जी ए की विमा के बराबर होगी जी की विमा यहाँ पे, वो कैसे निकालेंगे, वी अपॉन टी से, वी होता है x upon T into T, तो ये हो गया L one T minus two, सही है। एम द्रव्यमान, द्रव्यमान की विमा एम, बस ये सारी विमा यहाँ पुट कर दो, कर दीजिए, कर दी। एक बार इनको सॉल्व कर लो, जैसे एल की विमा यहाँ बी है और यहाँ ए है, तो एक बार पदों को एक एक कर लो, एल का एक ही पद होना चाहिए, एम का एक ही पद होना चाहिए, टी का एक ही पद होना चाहिए। करो, यहाँ से इसको थोड़ा सा एक स्टेप और सॉल्व कर सकते हैं हम, वो ऐसे टी इक्वल्स टू आ गया, देखो एल की पावर ए और एल की पावर बी, तो ये हो गया एल की पावर ए प्लस बी, आधार समान तो घातें जुड़ेगी, ठीक है। यहाँ पे हो गया एम, एम को पहले लिखना चाहिए ना, इसलिए एम की पावर सी। अब टी की पावर, टी की पावर कितनी होगी, बताइए। देखो t की पावर माइनस टू बी, तो t की पावर माइनस टू बी, आप चाहो तो इसको ब्रैकेट में भी लिख दो, ठीक है, आया समझ में। अब बस कंपेयर कर लो, कंपेयर करोगे तो देखो t की पावर माइनस टू बी और इधर t की पावर है वन, तो minus two b equals to one, एक इक्वेशन बन गई। यहाँ से b की वैल्यू आ गई माइनस एक बटा दो, ठीक है। अब इधर देखो ना m है ना ही l है, तो एम जीरो एल जीरो लिख दूं भाई, कंपेयर करने में आसानी होगी। अब देखो m की पावर इधर तो c है, इधर जीरो है, तो c बराबर क्या आ गया, जीरो। इसी तरह से इधर b L की पावर जीरो है तो जीरो बराबर कितना है, a प्लस बी, तो a बराबर हो गया माइनस बी, ठीक है। b की वैल्यू हम निकाल चुके हैं, यहाँ पुट करोगे तो a बराबर कितना आ गया, हाफ। तो बस ये इक्वेशंस आ गई, इनको आप सॉल्व करिए, ए बी सी की वैल्यू निकालिए, और ये वैल्यू कहाँ पुट करनी है, जहाँ हमने t equals to k something कुछ निकाला था वहाँ। ये सब वैल्यू आप यहाँ पुट करोगे, ये देखिए ये वाला यहाँ पुट करनी है ए बी और सी की, तो यहाँ जब पुट करा तो एल की पावर हाफ आ गई, जी की पावर बी थी ना, बी की वैल्यू है माइनस एक बटा दो, और एम की पावर सी थी, सी की वैल्यू है जीरो, वापस से एम की पावर किसी भी चीज़ की पावर जीरो तो वन हो जाएगा, तो ये आ गया t equals to k under root L upon g. अभी अंडर रूट क्यों लगाई, ये देखिए एल की पावर हाफ, हाफ का मतलब क्या होता है भाई, ए की पावर अगर हाफ है तो इसको ऐसे तो लिखते हो आप अंडर रूट ए, इसकी पावर माइनस हाफ है तो ये नीचे जाके क्या हो जाएगा, उसकी पावर हाफ हो जाएगी प्लस में, और नीचे चला गया और अंडर रूट लग गया, तो ये रिलेशन आ गया t equals to k under root L upon g. अब देखो इसके अंदर m नहीं आ रहा, यानी कि जो सरल लोलक होता है उसका जो आवर्तकाल होता है वो उसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। उसने तो दे रखा था, लेकिन जब हमने फॉर्मूला डिराइव किया तो बताओ यहाँ कोई m का टर्म आया नहीं ना, यानी कि द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। गोलक का कितना भी द्रव्यमान हो आवर्तकाल यही रहेगा, k under root L upon g. अब के तो वही नियतांक जिसको हम इस विधि के द्वारा ज्ञात नहीं कर सकते। अब आपको इसकी वैल्यू पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो यहीं तक ही छोड़ दीजिए। इसकी वैल्यू वैसे होती है टू पाई, कितनी होती है टू पाई, पाई वो होता है ना थ्री पॉइंट वन फोर, ये पाई तो होता है, या फिर आप इसको लिखते हो बाईस बटा सात, वो है ये। तो ये आ गया पूरा फॉर्मूला आ गया T equals to two pi under root L, ये एल है, एल अपॉन जी, ये होता है सरल लोलक का आवर्त काल का फॉर्मूला। ओके, समझ में आया इसका थर्ड एप्लीकेशन? बहुत आसान है, सिर्फ वीमा निकालना है, पदों को कंपेयर करना है और जो घातें हमने मानी थी उनकी वैल्यू निकाल के पुट करना है, तो सॉल्यूशन निकल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है इसका लास्ट अनुप्रयोग, एक पद्धति के मात्रक को दूसरी पद्धति के मात्रक में बदलना। तो पहले हम एक फॉर्मूला डिराइव करेंगे, फिर उस फॉर्मूले को यूज करके हम लोग एक क्वेश्चन करेंगे। ओके, चले तो मेरे साथ साथ आप लोग नोट्स बनाते रहिएगा। आपको अगर वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, इनमें से कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, तो वीडियो को दोबारा देखिएगा। चलिए ये जानते हो आप? हाँ हमने पढ़ा है भाई, एन वन यू वन बराबर एन टू यू टू पढ़ा है ना, तो ये तो हमने पढ़ा है, ठीक है। अब यहाँ पे एन वन क्या होता था, एन को कहते थे हम आंकिक मान और यू होती थी यूनिट, ठीक है। तो यू यूनिट जो होगी वो एम एल टी के रूप में होगी नहीं होगी भाई? यूनिट में क्या क्या आता है, एम एल टी। तो मैंने मान लिया कि यू वन है एम एल टी। अब मुझे नहीं पता कि एम की पावर कितनी है, एल की पावर कितनी है और टी की पावर कितनी है, तो नहीं पता तो मान लो ए बी और C. Similarly U two, U two क्या होगी, टू के फॉर्म में लिख दो M two L two T two. अब पावर सेम मानिए, पावर सेम क्यों मानिए भाई? मान लीजिए ये चीज आपका बल है तो डेफिनेटली ये भी तो बल होगा, जब भी तो बराबर है, ठीक है। ऐसा तो नहीं कि ये तो बल है और ये संवेग है, ऐसा तो नहीं होगा। तो यानी कि मात्रक तो समान होंगे, सिर्फ पद्धति तो चेंज होगी, सिर्फ पद्धति तो चेंज हो रही है। तो एम के से सी जी एस में हो जाएगा, एम के से एफ पी एस में हो जाएगा, सी जी एस है तो एम के एस में पूछेगा। सिर्फ पद्धति तो चेंज हो रही है, जो भौतिक राशि है वो तो चेंज नहीं हो रही। जब भौतिक राशि चेंज नहीं हो रही तो उसका क्या, उसके जो मात्रक की जो वी मतलब ये जो चीज़ है ये चेंज होगी, ए बी सी घाते नहीं होगी। चलिए तो ये हो गया, आया समझ में। चलिए एन टू, तो यहाँ से अब एन टू की वैल्यू निकाल लो भाई। एन वन तो होगा जो हमें दिया रहेगा और एन टू हमसे पूछेगा, तो एन टू की वैल्यू निकाल लो। आ गया कितना, N one U one divided by U two, U one U two के मान रख दो, रख दिया। अब इसको थोड़ा सा और सॉल्व कर लो, ये मैंने लिख भी रखा है घातें समान है क्योंकि राशियां समान है, तो यहाँ से ये फॉर्मूला निकल के आ रहा है N two equals to N one. देखो इसको थोड़ा सॉल्व कर दिया, एम वन के नीचे एम वन लिख दिया, पावर दोनों की ए थी तो एक साथ लगा दी, एल वन के नीचे एल टू लिख दिया, पावर बी थी बी लगा दी, टी वन के नीचे टी टू लिख दिया, पावर सी थी सी लगा दी। मतलब ये हमें याद रहे और सुंदर भी लगे। हम नॉर्मली कैसा फॉर्मूला पसंद करते हैं, जो इजी हो, अच्छा दिखे और फटाफट याद हो जाए, तो ये फटाफट याद भी हो जाएगा। N two equals to N one, M one upon M two की power A, L one upon L two की power B, T one upon T two की पावर सी। बस ये फॉर्मूला आ गया। तो आप एक पद्धति से दूसरी पद्धति में किसी भी भौतिक राशि के मात्रक को चेंज कर सकते हैं। अब देखो एग्जाम में थोड़ा ध्यान देना, अगर वो बोलता है कि विमीय विश्लेषण के द्वारा इस भौतिक राशि का मात्रक इस पद्धति में निकालो, तब तो आपको ये फॉर्मूला यूज करना है। लेकिन अगर वो सिंपल क्वेश्चन देता है तो आप अपनी इच्छा से कैसे भी निकाल सकते हो, ठीक है, दोनों ही आपके पास ऑप्शन रहेंगे। लेकिन विमीय विश्लेषण अगर उसने लिख दिया तो, तो आपको इसी वे में निकालना पड़ेगा, वरना क्वेश्चन गलत हो जाएगा सही करते हुए भी। चलिए, जहाँ एल वन एल वन मतलब जो वन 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 है वो तो है जो दिया गया है भाई, एम द्रव्यमान है तो जो भी द्रव्यमान दिया गया है वो, एल उसकी लंबाई जिस भी पद्धति में दी गई है वो, और टी वन समय की जो भी दिया गया है, और टू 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 का मतलब है पूछा गया है इस पद्धति में चेंज करो तो वो है, और एन वन आपको दिया ही रहेगा। अब एक क्वेश्चन करते हैं, चलिए और समझते हैं।
अब देखो, किसी वस्तु का घनत्व है एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब और वो बोल रहा है कि इसको केजी पर मीटर क्यूब में बदलो। भाई ये सीजीएस है या नहीं? ग्राम और सेंटीमीटर सीजीएस, केजी और मीटर क्यूब एमकेएस, यानी कि वो सीजीएस में दे रहा है और एमकेएस में आपसे पूछ रहा है और वो बोल रहा है कि विमीय विधि के द्वारा करो, ठीक है। मान लीजिए लिख लेना इसमें कि विमीय विधि के द्वारा करो, भाई हम इसके अनुप्रयोग पढ़ रहे हैं इसलिए, ठीक है। अब घनत्व दे रखा है तो सबसे पहले तो आप जो चीज आपको दे रखी ना भौतिक राशि, उसकी विमा निकाल के रख लो। घनत्व क्या होता है? द्रव्यमान बटे आयतन, द्रव्यमान की m1 आयतन के एल क्यूब, ऊपर गई तो एल माइनस थ्री, निकाल ली विमा। चलिए अब फॉर्मूला रखिए, ये फॉर्मूला होता है एन वन दिया गया है, एन वन ये आंकिक मान ही तो है, तो ये हो गया एम वन एम टू की power A, L one L two ये कुछ नहीं है, ठीक है, एल वन एल टू की power B, T one T two की पावर सी, ये है। अब देखो सबसे पहले तो आपको क्या करना है, ए बी सी की वैल्यू चाहिए। अब ये ए बी सी की वैल्यू कहाँ से मिलेगी? ये ए बी सी की वैल्यू आपको मिलेगी यहाँ से, जो आपको भौतिक राशि दे रखी है उसकी विमा जो आपने निकाली है, ठीक है, उसकी विमा ही ए बी सी के मान होंगे, ठीक है। तो बताओ ए की वैल्यू कितनी है, यहाँ से कंपेयर करोगे तो वन है या नहीं, बी की वैल्यू कितनी है माइनस थ्री, और सी की कोई वैल्यू नहीं भाई, टी जीरो लिख सकते हैं इसके आगे, तो सी बराबर जीरो और एन वन बराबर वन दे रखा है। बस ये विमा हमने इसीलिए निकाली ताकि हमें ए बी सी के मान पता चल सके। बस आप वैल्यू पुट कर दीजिए, N two equals to one, M one upon M two की पावर वन, एल वन अपॉन ये नहीं है, थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है, L one upon L two की power minus three, T one upon T two की पावर जीरो, बस हो गया। अब एम वन आपको दिया गया मात्रक है, मतलब एम एल और टी के दिए गए मात्रक हैं, टू आपसे पूछे गए हैं तो रख दो, ये ग्राम है ये सेंटीमीटर है। अब देखो T one upon T two की पावर जीरो, किसी की भी पावर जीरो हो तो क्या हो जाता है वो वन, इसलिए मैंने टी की टर्म लिखी नहीं, वन लिख दिया। भाई ये पूरी की पूरी टर्म किसमें बदल गई, वन में। ग्राम दे रखा है, दे रखा है ना, ये देखिए क्वेश्चन में, ग्राम का मतलब एम वन और सेंटीमीटर दे रखा है किसका, एल का, ठीक है, और पूछ रहा है केजी और मीटर में, तो बस यही रखना है, ग्राम नीचे केजी, सेंटीमीटर बटे मीटर, पावर आपने लगाई दी जो थी। चलिए सॉल्व करिए। अब आपको क्या करना है, आपको एन टू की वैल्यू चाहिए, भाई एन टू कितना है, बाकी मात्रक तो आपको पता ही है कि ये लगाना है उसके आगे, सिर्फ इसके आगे वन आएगा, टू आएगा, टेन आएगा, कितना आएगा ये हमें नहीं पता, एन टू नहीं पता, एन टू की वैल्यू निकालनी है हमें। तो एन टू, अब देखो आप चाहो तो केजी को ग्राम में बदल लो या ग्राम को केजी में बदल लो, ठीक है, मीटर को सेंटीमीटर में बदल लो, मतलब कटनी चाहिए। तो मैंने भाई नीचे वाला आसान है, मेरे को पता है एक केजी में कितने ग्राम होते हैं, हजार, और हम बहुत दिमागदार वाले इंसान हैं, हम हमेशा इजी रास्ता चुनते हैं, ठीक है। तो एक केजी की जगह लिख दिया हजार ग्राम, एक मीटर में कितने, सौ सेंटीमीटर, ग्राम से ग्राम कट गया, सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट गया, अब एन टू की वैल्यू मिलेगी।
वन अपॉन थाउजेंड और वन अपॉन हंड्रेड की पावर माइनस थ्री। अब देखो ये पावर माइनस थ्री में है, अगर मैं सौ को ऊपर ले जाऊंगी तो पावर प्लस थ्री होगी नहीं होगी, ठीक है होगी, तो इस तरह से लिख दिया। अब सौ की पावर थ्री है, इसका मतलब सौ को तीन बार लिखा गया है, यही तो होता है, लिख दिया। अब देखो एक दो तीन, एक दो तीन कट गई, तो कितनी जीरो बची, एक दो तीन, और एक दो तीन को कैसे लिखते हैं बताया था ना, टेन की पावर में लिखना याद करिए, टेन की पावर थ्री भी लिख सकते हैं भाई, टेन की पावर थ्री लिखो चाहे इसे हजार लिखो, एक ही बात है। तो एन टू की वैल्यू मिल गई। अब ये किस में मिली आपको, केजी और मीटर क्यूब में, यानी कि एक ग्राम सेंटीमीटर माइनस थ्री में कितने होते हैं, टेन की पावर थ्री के जी मीटर क्यूब। इसको एम के पावर माइनस थ्री भी लिख सकते हो, बटे में नहीं लिखना चाहो तो। बताओ आसान है या नहीं है ना आसान? कितनी आसानी से हमने एक पद्धति से दूसरी पद्धति में बदल दिया फॉर्मूला यूज करके, है ना। तो बस यही विमीय विश्लेषण के अनुप्रयोग है। अब आप लोग क्या करेंगे, आपके बुक में जो क्वेश्चंस हैं और कुछ एग्जाम्पल्स हैं उनको सॉल्व करिएगा। मैंने आपको सिखा दिया कैसे सॉल्व करते हैं, अब एक बार उनको खुद से ट्राई करिएगा, क्योंकि प्रैक्टिस करोगे तो ही फिजिक्स आएगी। तो करिएगा, हो जाते हैं तो अच्छी बात है, नहीं होते हैं तो कोई बात नहीं। जब हमारा चैप्टर एंड होगा तो हम जो है कुछ प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे, ठीक है। बाकी बाकी की जो प्रॉब्लम्स होगी उनके सॉल्यूशन के साथ आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। अब जो हमारा नेक्स्ट वीडियो है उसमें हम टॉपिक पढ़ेंगे दूरी का मापन, मतलब जब लंबी दूरियां हो जाए तो उनको किस तरह से मापन किया जाता है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में स्टडी करेंगे, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।